हेलो फ्रेंट्स, WS Cube Tech के चनल पे मैं सुरेंदर आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूँ फ्रेंट्स, आज क्लास 9 में हम लोग डिसकस करने वाले अपने चैप्टर नमबर 13 को चैप्टर नमबर 13 जो है फ्रेंट्स, वो अपने पास Employability Skills को लेकर के है और इसमें हम लोग बात करने वाले, आज फिर कुछ ICT को लेकर के तो फ्रेंट्स, इस चैप्टर में हम लोग डिसकस करेंगे, यहाँ पर क्योंकि चैप्टर का नाम है Introduction to Email, इमेल क्या होता है, आप सभी लोग जानते है इमेल आपके पास ऐसा एक feature है, बेसिक लेगर हम बात करें, इमेल को लेकर के तो इमेल की full form क्या होती है, आप लोग जानते है, electronic mail जैसे हम लोग friends कह सकते है, traditional mail हम लोग use करते थे, लेटर हम लोग use करते थे उसी काम को अब हम लोग internet के through भी कर सकते है इंटरनेट के through अब आप किसी को भी जो है, वो message send कर सकते है आप कह सकते है, message post कर सकते है, या letter send कर सकते है electronic format में, या digital format में, इसको हम लोग क्या बोलते है friends, email तो start करते है friends, हम लोग इस chapter को, सबसे पहले हम लोग यहाँ बात करने वाले है कुछ applications of emails को लेकर के, क्यों email की जो applications क्या है, उसके benefits क्या है, उसके uses क्या है उसको लेकर के हम लोग यहाँ सबसे पहले बात करते है friends, अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले है, cost of sending an electronic message is nominal तो cost लगबग ना के बराबरी है, इसी तरीके से बात करें, messages are sent and received instantly तो अभी आपने अगर message send किया, तो अभी हातो हात वहाँ पर email जिसको भी आप send करें, उसको पहुंच जाएगे हो सकता है, आप अपने चश पासवाले गर में send करें और दुनिया के किसी भी कौने में करें तो जैसे आपने इंटरनेट के तुरू email किसी को send करी, तो वो email वहाँ तक instantly पहुंच जाती है इसी तरीके से बात कर सकते, email never get lost, ठीक है तो एक तो यह किए ही है, आपकी email जो आप जिसको send करें जैसे अगर आपने किसी को post किया है, किसी को letter send किया, तो शायद बीच में वो कहीं कायब हो सकता है लेकिन email कभी भी ऐसा नहीं होता है email के साथ and do not reach the wrong destination, तो जो आपने email address डाला है, उसी पे ही जाएगा, किसी दूसरे email address पे यह नहीं जा सकता इसी तरीके से बात कर सकते है, email allows us to be touched with the people who are staying far away in no time, ठीक है इसी तरीके से हम लोग कह सकते है, we can attach picture, video, sound to our email and can send this to anyone across the globe इसी तरीके से friends हम लोग कह सकते है, we can read, print, forward, reply, delete or save the received message इसी तरीके से हम लोग कह सकते है, email is usually packaged with the many productivity tools such as an address book मिलती है आपको email के साथ calendar आपको मिलता है, इसी तरीके से friends instant messengers मिलते हैं और भी बहुत सारे आपके पास यहाँ पर tools हो सकते हैं इसी तरीके से बात कर सकते हैं, email provides the customer verification आप लोग जानते हैं, आजकल email जो है, almost हम लोग use कर सकते हैं जैसे social media पर अगर आपको कोई network बना, आपका कोई account बनाना तो उसके लिए भी आपको एक verified email हो आपके पास होना चाहिए almost हम लोग कह सकते हैं, like Zomato है, या आपके पास जो भी दूसरी website, जो भी आप apps वगरे यूज करें, like banking को ले करके या दूसरे जो कुछ भी तो सारे के सारे आपके पास जो code है, या उनसे related जो securities जो आपके पास provide करवाती है, वो सारी के सारी email के थुरू आजकल होती है तो कह सकते है, email provides the customer verification required to use other web services, like social networking है, online shopping है, etc, सारा का सारा का इसी टाप से friends, next हम लोग बात करने वाले हैं, यहाँ पर email account को ले करके, तो जब आप लोग जानते हैं, जब हमें किसी को email send करना होगा, तो उससे पहले हमारा email का account होना जरूरी है तो friends, हम लोग बात करते है, email account होता क्या है, an email account या जो भी आपके पास email address जो है, is a unique identifier for an email account, it is used to both send and receive email messages over the internet similar to physical mail, an email message require an address for both the sender and recipient in order to be sent successfully, तो email का account आपके पास होना जरूरी है, तभी आप किसी को email send कर पाएंगे या कोई आपको send कर पाएंगा, तो आप उसको receive कर पाएंगे, simple सा है, email address क्या होता है, ये भी आप लोग जानते है तो friends, यहाँ पर मैंने एक email address लिख रखा है, जैसे ही यहाँ मैंने लिख रखा है, सपोज, info at the rate, wsqubetech मैंने लिखा है, तो यहाँ पर info क्या होगे, अपने पास में username है, और at the rate के बात जो लिखा है, wsqubetech.com क्या है, तो यह अपने पास domain होगा, तो अपने बात कर सकते है email को ले करके, email address जो अपने पास होता है, उसके दो पार्ट होते हैं, तो कह सकते है friends, every email address has two main parts, username पहला तो क्या होता है, अपने पास username, और दूसरा क्या होता है, अपने पास domain name, जैसे आपका को email address है, सपोज मैं अगर अपनी बात करूँ तो मैंने बना रखा friends, suran at the rate gmail.com, तो सुरेन क्या होता है friends, मेरा username है, और at the rate के बाद जो gmail.com है, वो क्या है, अपने पास यहाँ पर domain name है, ठीके, तो यही क्या सकते है, the username comes first, followed by an at the rate symbol, followed by the domain name, in the example below, info is the username, and wskubetech is the domain name, ठीके, तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर बात करें, email account क्या है, email address क्या है, basic चीज़ यहाँ पर discuss करने वाले email program को लेकर के, तो बहुत सारे आपके पास ऐसी services आपको available होती है, बहुत सारी website से जो आपको email की features या email की facilities प्रोवाइड करती है, तो उसको लेकर के बात करें, friends, email program क्या है, basically email program के दीज़े, web mail के दीज़े, web based email के दीज़े, is an email service that can be accessed using a standard web browser, आपको कोई भी web browser को use करते हुए email की facilities को use में ले सकते हैं, it contrasts with email service accessible through a specialized email client software, ठीके, कुछ आपके पास यहाँ well known free web based email services है, जैसे french कह सकते हैं, कि यहाँ आपके पास gmail है, yahoo.com है, msn.com है, outlook.com है, hotmail.com है, तो बहुत सारे आपके पास यहाँ email के platform से, आप चाहें जिस particular company को use कर सकते ह हैं, और उसके बाद आप वहाँ पर अपना email account create कर सकते हैं, और उसके बाद email account create कर देने के बाद आप email किसी को send या receive भी कर सकते हैं, तो email कैसे create होती है, अभी हम लोग आगे discuss करने वाले, कैसे हम लोग किसी को email send करते हैं, account कैसे बनाते हैं, यही सब कुछ अब हम लोग next slide मे discuss करेंगे तो friends पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं email message का format क्या होता है देखिए आपको यहाँ पर basic चीजों को ध्यान रखना है यह एक important topic होता है क्योंकि यहाँ से friends आपके पास जो है वो one mark का question बनता है यहाँ कह सकते है friends जैसे मैं email की बात करा हूँ तो एक तो इसमें होता है from, from मतलब मेरी email id जिसके through मैं email send करा हूँ तो मेरा email address है suppose suren at the rate gmail.com तो suren at the rate gmail.com क्या है जिसके through मैं अपनी email id बेज रहा हूँ तो from कहां से आप बेज रहे हो तो email address of the sender मन जाएगा two, two का मतलब हो गया किसको आप भेज रहे हो अब देखे जब आप email send करते हो तो आप तीन चीजे कई बार observe करते है अभी हम आगे discuss भी करेंगे कोगा two, एक होगा cc, एक होगा bcc तो two का मतलब क्या है आप किसी एक जने को email send कर रहे friends अगर मैं आपको email send करता हूँ आपके email address मैं अपने two में डालता हूँ अगर मैं एक जने को कर रहा हूँ तो मैं क्या लिखूंगा two अगर मैं एक से ज़्यादा को send कर रहा हूँ तो वहाँ पर आपका two नहीं वो क्या हो जाएगा friends cc cc का मतलब क्या हो जाता है अपने पास यहाँ पर carbon copy carbon copy का मतलब है मैं एक email send कर रहा हूँ वो आपको भी जाएगी और किसी और को भी जाएगी अब जब friends मैं cc के तुरू बेज रहा हूँगा तो उसमें आपको ये पता चल जाएगा कि मैंने जो email आपको send करी वो आपको भी मिली और किसी other person को भी मिली है अगर मैं एक email 50 लोगों को send कर रहा हूँ तो friends उन सभी को पता चल जाएगा कि ये email मेरे अलावा और किस-किस को भेजी गई है उन सब का address भी उसके पास आजाएगा अगर आप cc को use करते वे भीज रहे है लेकिन अगर आप चाता है कि suppose आप किसी को email send करें और दूसरों को पता नहीं चले जैसे मैंने कहाता मैंने 50 लोगों को email send करी अब मैं email send कर रहा हूँ लेकिन आपको ये पता नहीं चलेगा आपके अलावा और किस-किस को send करी है तो उसके लिए आपको यहाँ पर use करना परता फेंट्स BCC BCC के आपके पास blind carbon copy carbon copy वैसा का वैसा है बस आगे क्या लग गया है blind, blind carbon copy हो चुका है तो आप अगर email बेजने एक जिने को बेजने इसके तुरू बेज दीचे एक से ज़्यादा को बेजने इसमें भी डाल सकते हैं इसमें भी इसमें डालेंगे तो यह क्या हो जाएगा सिसी में सबको पता चल जाएगा जबकि BCC में किसी को पता नहीं पड़ेगा उसके खुद की अलावा कि रिजल्ट्स आफ क्लास 9 एक सब्चेक उसके बाद में आप वहां पर मैसेज क्या लिखना चाहरा है एक्चुल कंटेंट के है आपके इमेल का तो हो सकता है मैं जब इमेल सेंड कर रहा हूँगा तो इमेल के साथ में मैं आपको कोई फाइल अटेच करके दे रहा हूँ तो मैंने एक्चुल मैसेज में लिख दिया सब्चुल की प्लीज फाइंड ला अटेच्मेंट ठीके और रीचे आपको एक अटेच्मेंट का ऑप्शन मिलता है वहां से आपने अपने एक्सल की कोई फाइल है या आपके पास जो भी स्प्रेडशीट सॉफ़ेर यूज किया उसमें आपने एक फाइल बनाई है और उस फाइल को आपने अटेच्च करके सेंड कर दिया है तो यह आपके पास मैसेज की बॉड़ी यह आइटिंक बेसिक चीज़े हैं कौन सेंड कर रहा है सेंडर ठीके तू सीसी और बी सीसी में कौन सो जाएगा रिसीवर का नाम आजाएगा या उनका इमेल एडर साजएगा सब्जेक्ट में सब्जेक्ट बता दिजे मैसेज बॉड़ी में अक्ट्वल मैसेज लिग दिजे बेसिक चीज़े हैं इसी तैप से फ्रेंट्स नेक्स हम लोग यहाँ पर बात करने वाले वही सब कुछ तो फ्रेंट्स वापस आपके पास एक क्रेटिंग एन इमेल अकाउंट आप अपना इमेल अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं तो फ्रेंट्स अम लोग यहाँ पर अकाउंट बनाने वादा है गूगल के उपर गूगल की वैब्चाइट पर जाना है और वहाँ आपको एक आप्शन मिल जाएगा क्रिएट अन्यू अकाउंट ठीक है आपको बस क्या करना है क्रिएट अन्यू अकाउंट बटन पर क्लिक करेंगे इस टाइप से एक फॉर्मेट आएगा इसमें क्या करना है friends, आपको first name डालना है, आपको last name डालना है, आपको यहां username create करना है तो देखे, username at the rate gmail.com, आपने अभी discuss क्या था, एक तो क्या होता है अपना यहां पर username और दूसरा क्या होता है, domain name तो यह रहा, आपके पास domain name, ठीके, अब आप यहां पर कोई भी username लिख सकते है friends, मैं लिख सकता हूँ, suppose s-u-r-e-n, अलाकि सारे के सारे small में ही वो बनाएगा, ठीके, small letters में ही आपकी email id create होती है तो friends, जो भी आप लिखेंगे, at the rate gmail.com आदेगा, इसका आप कुछ password डाल सकते हैं, suppose मैं इसका password लिख देता हूँ, 123, इसका confirm password फिर से क्या लिख दूँगा, 123, यह आपको बोलेगा, at least 8 characters होने चाहिए, तो लिखा है, use 8 or more character with a mix of letter, number and symbols, तो यहां आपको ध्यान रखना है, 8 characters से ज्यादा आप use करिए, इसमें symbols भी use करिए, इसमें digits भी करिए, इसमें letters भी करिए, हो सके तो upper case, lower case को भी आप use करिए, जो आपका password strong बनाता है, क्योंकि हो सकता है, आपने कई बार password टाइप किया, किसी ने देख लिया, तो इस format में आपका password को डालिए, कि कोई अगर द देखना चाते हैं, आपने password क्या लगा रखा है, तो आपको इसको क्या करना होगा, टिक माक करना होगा, बस ये complete हो चुका है, next button पे click कर दीजी, आपने जो email address लिखा है, ठीक है, जो आपका create करना चाहरे है, वो email address अगर किसी और ने नहीं बनाया, क्योंकि ये unique होना जरूर अगर ये किसी और ने अभी तक नहीं बनाया है, तो friends, आपका email address यहां create, otherwise आपको बोलेगा, ये नाम आलड़ी किसने ले रखा है, आप यहां को दूसरा नाम लिख दीजे, तो आगे 123, पीछे 123 कुछ भी आप लगा सकते, इस तरीके से आपका account यहां बन जाएगा, बस next कर दिजे, आपका account create हो जाएगा, आप अपने email में आ सकते हैं, दो चार features आप से पूछ लेगा, security को ले करके, वहां आप उनको भी चाहें, तो establish कर सकते हैं, या skip भी कर सकते हैं, तो friends, आपको यहां account बनाना आच चुका होगा, बहुत basic चीजे, अल्मोस्ट आप सभी की, कोई इनको email ID होगी, जरूर होगी, और आपने अभी तक account बना लिया होगा, इसी तरीके से friends, next हम लोग यहां discuss करने वाले हैं, कि send कैसे करते हैं, तो वही चीजे हम लोग एक बार फिर से discuss करें, सबसे पहले inbox, inbox क्या होता है, यह आपके पास एक ऐसा folder होता है, जो भी आपको email send कर पारे spam folder में आके store हो जाती है, आप लोगों देखा होंगा, कई बार कुछ ऐसे messages आते हैं, जिसे company के messages कह सकते हैं, तो पुछ particular company वो email send करती है, unwanted होता है, जिसको हम लोग कभी बार देखना भी नहीं चाहते हैं, तो वो email समारे spam में आके store हो जाती है, इसी टाप से friends, कभी अगर friends, आपने को email बने और आपने send कर दिये, तो वो sent item में जाके store हो जाते हैं, वैसी जैसे आपके mobile के अंदर SMS का options है, वैसे ही, इसी टाप से friends, हम लोग कई बार किसी को email send करना चाहते हैं, तो compose का option मिलता है, किसी particular आप websites पे देख सकते हैं, वहां right mail भी हो सकते हैं, लेकि Google की बात करें, तो वहां पे compose option आपको मिल जाएगा, compose करेंगे, इस टाप से एक dialogue box आएगा, ठीके यहां पर आपको लिखना होता है, 2 है, CC है, या BCC है, तो देखिए 2 में, तो क्योंकि मैंने एक लिखा है, एक example लिखा है, abc.gmail.com, यहां आप देख सकते हैं, friends, CC और BCC भी इसी तरीके से आपके पास next आता है subject, subject यह रहा, मैंने यहां लिख दिया, this is demo email, आप कुछ भी लिख सकते हैं, जिसको email send करें, यहां उसका subject लिख सकते हैं, उसके बाद है, friends, आपके पास message तो मैंने message type कर दिया है, please find attachment, ठीक, आप कुछ भी लिख सकते हैं, इसके बाद है, friends, अगर मैं यहां कोई attachment डालना चारा हूँ, तो यहां देखें, जहां लिखा रहा है, attach file, ठीक, यहां से friends, मैं इस बटन पर click करूँगा, मेरे computer के अंदर, यह मेरे mobile के अंदर, जो कोई भी file है, जिसको मुझे send करना, attach करना, उसको मैं friends, यहां पर select कर लूँगा, और वो file म इसी type से friends, कई बार आपको को email send करता है, तो आप उसको reply कर सकते हैं, क्योंकि आप inbox में जाएंगे, email आपको display होगी, simple सा आप उसको reply करना चाते हैं, email का reply कर सकते हैं, आपको लगता है, इसको मुझे किसी और को forward करना था, आप उसको forward भी कर सकते हैं, तो I think friends, basic चीज़े हैं इसमें ऐसा कुछ है नहीं, जो आपको थोड़ा tough लग रहा हो, बहुत basic चीज़े हैं, email कैसे send करते हैं, बस हम लोग यहां यही सारी कुछ चीज़े discuss कर रहे हैं, तो friends, एक छोटा सा chapter था जिसमें हम लोग उने discuss कर रहा है, email को लेकर कि email क्या होती है, किस तरीके साब email send कर सक तो friends, आज इस वीडियो में हम लोग इतने देखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए topics के साथ, तब तक के लिए आप हमारे साथ जूड़े रहिए, thank you